आगामी 7 दिसंबर से nagpur में शीतकालीन सत्र की शुरुआत होने जा रही है, जिसके चलते विधान भवन की सुरक्षा एवं आंदोलन परिसर की सुरक्षा बढ़ा दी गई है, जहां लगभग 13,000 सशस्त्र बल तैनात किए गए हैं, जिसके विषय में जानकारी देने के उद्देश्य से पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने पत्र परिषद का आयोजन किया था। जहां पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने जानकारी दी कि विधान भवन पर दस्तक देने वाले मोर्चे, आंदोलन अथवा विरोध प्रदर्शन के दौरान गड़बड़ी फैलाए जाने की आशंका है। इस वजह से पुलिस अतिरिक्त सावधानी बरत रही है। शीत सत्र बंदोबस्त के लिए शहर से 5,000 जबकि बाहरी जिलों से 6,000 जवानों को तैनात किया गया है, जहां 1,000 होमगार्ड जवान और एसआरपीएफ की 8 कंपनी भी उनकी मदद करेगी। बाहरी जिलों से 10 उपायुक्त, 50 सहायक आयुक्त तथा 75 पुलिस निरीक्षक बुलाए गए हैं। बम शोधक और नाशक दल की 30 टीम भी बाहर से आने वाली है और nagpur पुलिस की 5 टीम भी मौजूद रहेगी। गौरतलब है कि आगामी 12 दिसंबर को शरद पवार के नेतृत्व में राष्ट्रवादी कांग्रेस का मोर्चा आयोजित किया गया है और इस मोर्चे में महाविकास आघाड़ी के दल शामिल हैं। इसमें शरद पवार, उद्धव ठाकरे सहित कई बड़े नेता शामिल होने वाले हैं। इस मोर्चे को लेकर पुलिस बेहद सावधानी बरत रही है। इस पत्र परिषद के माध्यम से बताया गया है कि बंदोबस्त में तैनात अधिकारी कर्मियों ने बेहद सतर्क होकर कर्तव्य का पालन करने के निर्देश दिए गए हैं, जहां उन्होंने किसी भी घटना की तत्काल अधिकारी को सूचना देकर उचित कार्रवाई करने को कहा है। साथ ही साथ उन्हें संदिग्ध गतिविधियों पर नजर रखने की सलाह दी है। गौरतलब है कि अधिवेशन के बीच 9 दिसंबर को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का भी दौरा निर्धारित किया गया है, जिसके चलते पुलिस द्वारा कड़े इंतजाम किए गए हैं।
हाँ, nagpur में असेंबली सेशन के लिए पूरी तरीके से बंदोबस्त की विस्तृत उपाय योजना की गई है। वीआईपी सिक्योरिटी हो, विधान भवन का सुरक्षा या जहाँ पे रहने की ठिकान हो, सभी प्रकार के सभी विषयों पे पूरी तरीके से नियोजन करके बंदोबस्त डिप्लॉय किया गया है। एक टोटल अंदाजन ग्यारह हजार पुलिस अधिकारी कर्मचारी इस बंदोबस्त में रहेंगे। इसमें से चार से पाँच हजार हमारे स्थानिक अधिकारी कर्मचारी हैं, बाकी बाहर जिले से आए हुए अधिकारी कर्मचारी हैं। उनके कर्मचारियों के रहने की व्यवस्था, खाने की व्यवस्था, उनके आरोग्य हेल्थ की इश्यूज सभी का नियोजन किया गया है। वीआईपी सिक्योरिटी हो, रोड मूवमेंट हो, रहने की ठिकान हो, मोर्चा हो, सभी का, सभी के लिए बंदोबस्त लगाया गया है। मोर्चा स्टार्टिंग पॉइंट्स पे, मोर्चा स्टॉपिंग पॉइंट्स पे पूरी तरीके से नियोजन की गई है। वाहतुक के विषय में मैं, ट्रैफिक के विषय में मैं विशेष तौर पे बताना चाहूँगा। धीरेन कन्या स्कूल के पास जो तेईस सितंबर को जो एक फ्लड की सिचुएशन निर्माण हुई थी, उसकी वजह से जो पुल कोलैप्स हुआ है और कुछ और कैनाल रोड पे की कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क, डेवलपमेंट वर्क और कहीं-कहीं रिपेयर वर्क्स की वजह से थोड़ी सी ट्रैफिक की समस्या है, लेकिन हमने लोगों के लिए ऑल्टरनेट रूट्स की नियोजन की है। फॉर एग्जांपल, अगर किसी को नॉर्थ nagpur से या मानकापुर, गिट्टी खदान, काटोल रोड इस तरीके इस तरफ से उनको वर्धा की तरफ या एयरपोर्ट की तरफ जाना है तो आरबीआई चौक से अगर वो लेफ्ट टर्न लेके मोहिनी कॉम्प्लेक्स और वहाँ से जयस्तंभ चौक से राइट टर्न लेके मानस चौक, बुंजे चौक, मेहाडिया चौक और वहाँ से राहटे कॉलोनी होकर के अगर एयरपोर्ट की तरफ जाएं तो ये रास्ता हम ज़्यादा से ज़्यादा डीकंजेस्ट करके रखने की हम हमारी प्रयत्न है। इसी प्रकार से हर जगह के लिए हम ऑल्टरनेट रूट्स दे रहे हैं। हम एडवाइजरीज सोशल मीडिया के माध्यम से या दूसरे आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रेस के माध्यम से हम ज़रूर लोगों को बताते रहेंगे। बट ये टोटली मैं बताऊंगा कि सभी प्रकार के इश्यूज़ को हम एंटिसिपेट हमने किया है और उसको, उसको ध्यान में रखते हुए बंदोबस्त का नियोजन किया गया है।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।